मैं प्रेग्नेंट हो गई, दो बार तो उसने मेरी डिन सी करवा दी थी और तीसरी बार हुई मैंने उसको बोला कि अब कोट मेरिज कर लो उसने बोला नहीं मैं कोट मेरिज नहीं करूँगा मुझे और टैम चाहिए इस तरह भाने मारता रहा दो तिन दिन हमारी तकरार रही और फिर वो छोड़के मुझे महा से भगी आया, हेमलता सिंग, मेरा जिस्तान से, जी मेरा जिस्तान से हूँ, मैं यहाँ पर मुझे साधी की थी आके लड़के ने मेरे साथ, यह जमु कुंडा पंतूरी का लड़का है, उसने राजिस्तान में मुझे साधी की थी और मुझ तो उसने मेरी डिन सी करवा दी थी और तीसरी बार हुई मैंने उसको बोला कि अब कोट मेरिज कर लो उसने बोला नहीं मैं कोट मेरिज नहीं करूंगा मुझे और टैम चाहिए इस तरह बहाने मारता रहा दो तिन दिन हमारी तक्रार रही और फिर वो छोड़के मुझे महां स बगी आया फिर मैं उसके बाद उसके घर पे गई थी दस घर पे उसके घर रही 10-12 दिन घर वालों ने बोला हमारा बेटा आएगा आप भी जाओ हमारा बेटा आएगा तो हम उसको राजिस्तानी ले के आएंगे इस वर रखा हुआ था रूम लेके और फिर पुनेश्वार उसके आधारगाड की टूगोपी थी, जी में राजिस्तान से हूँ, मैं यहाँ पे मुझे साधी की थी आके लड़के ने मेरे साथ, यह जमु कुंडा पंतूरी का लड़का है, वह उसने राजिस्तान में मुझे साधी की थी और मुझे चोड़के भगी आया, मैं प्रेगनेंट हो गई दो बार तो उसने मेरी डियनसी करवा दी थी और तीसरी बार हुई मैंने उसको बोला कि अब कोट मेरिज कर लो उसने बोला नहीं मैं कोट मेरिज नहीं करूँगा मुझे और टैम चाहिए इस तरह बार ने मारता रहा दो तिन दिन हमारी तकरार रही और फिर वो छोड़ के मुझे मां से भगी आया फिर मैं उसके बाद उसके घर पे गई थी दस घर पे उसके घर रही दस बारा दिन गरवालों ने बोला हमारा बेटा आएगा आप भी जाओ हमारा बेटा आएगा तो हम उसको राजिस्तानी लेके आएंगे पुनेश्वर रखा हुआ था रूम लेके और फिर पुनेश्वर से भी खाली करवा दिया रूम मकान मालिक ने और फिर वो छोड़ के चला गया मुझे बस स्टेंड पे छोड़ गया मेरा आधार कार्ड फॉन वोन सब ले गया आपको मालूम कैसे पढ़ गया इसका गार पपंत्र में मेरे पास उसके आधार कार्ड की टूकोपी थी